आप देख रहे हैं यंग बाइट्स में हूँ आपके साथ पूजर ठाकुर आपको बदा दें कि आल जे एंड के पटवार एसुजेशन द्वारा जो है आज प्रदशन किया जा रहा है और कई सारे इनके मुखे मांगया यह जाते हैं क्या कहना जोगे इससे पहले भी आप अपनी मांगों को लेकर प्रदशन कर रहे थे देखे मैं आपकी विशादत से मैं आपको बता देना चाहता हूँ कि हमारी जो यूटी एकाई स्टेट प्रेजिडेंट ने कल ये फैसला लिया है कि हम तीन रोजा हर्ताल पे हैं आज हमारा हर्ताल का पहला रोज है जो हमारे मतालबा देना मतालबा थे और जो नई हरास्मेंट ऑवरबर्डन और अफसरा जो गौवर्मेंट का प्रेशर कई हमारे पटवारियां जो कई बीपी का शिकार हो चुके हैं कई लोग सर्वाइकल के पेशन्ट बन चुके हैं कई लोग कई बार हस्पिटलाइज हो चुके हैं इस डिजिटाइजेशन को लेकर लेकिन हम इस चीज से पीछे नहीं हैं कि हम डिजिटाइजेशन नहीं करेंगे हम डिजिटाइजेशन बिलकुल कर रहे हैं और साना बचाना हमने अपने साथ टेकनिकल लोग भी जो कोई भाई जो कोई दोस्त उसको भी हाईर किया है साथ में अपने साथ रखाया कि हमारा जो digitization का process है इसको फोरी complete किया जाए लेकिन उसके बावजूद इतना pressure और इतनी harassment की जा रही है हमारे पटवारियान को कि वो बिमार होने पे hospitalized होने पे मजबूर हो चुके है हमारी ये आपके विशादत से आपके जरीया से आप हम ये बताना चाहते हैं गवर्मेंट को कि अगर सभी मुलाजमीन का आठ गंटे छे गंटे साथ गंटे अगर उनका time table है काम करने का तो पटवारी से 15 गंटे या 18 गंटे काम क्यूं लिये जा रहा है आपने specialized एक रेम टेक company हाईर की थी जिसको आपने हजारों क्रोड पे टेंडर किया था जिसके साथ आपने commitment उसने commitment की थी उस standard में कि वो digitization करेगी स्कैनिंग करेगी और इस सारे जितना भी record है इसका settlement करेगी वो बीच मज़दार में छोड़कर बाग कर उस सारा जितना pressure है वो पटवारियों पे लादा गया है और पटवारी के पास कोई ऐसा अला दिन का चराग नहीं है कि वो रातो रात सारा रगार digitization करेगा digitize करेगा मैं आपके विशादत से ये government को अपनी हमारी सिरकार को हमारे हमारे lieutenant governor साफ से मैं मोदवाना गुजारिश करना चाहता हूँ कि आप टेकनिकल लोग लगाईए टेकनिकल लोगों को हायर कीजिए government उसका पे की करें ताकि वो क्यूंके पटवारी को computer चलाना नहीं आता ये M.C.A. B.C.A. टेकनिकल आटो आटो कैट चलाने वालो लोगों का काम है इसके लिए टेकनिकल लोग जो हायर कीजिए जाए दूसरी बात अंड्यूब हरास्मेट जो आफसरान की पबली सर्विसीज गरांटी अक्रिकेट है सर्विसीज डिलिवर कैसे होंगी जब आपने इंफ्रस्ट्रक्चर ही परवाइड नहीं किया आपने कोई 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 प्रवारि को बिलकुल प्रवाइड नहीं किया है जिससे वह अपनी सर्विसीज अंजाम दे सके अगर आपके कम्प्यूटर या लेपिटाप अगर है तो वह भी तसील दार आफिश तक है या नाइत तक आफिस तक है तो पट्वारियों को फारी तो इंफ्रस्ट कि बेड़ का है पेड़ हमारा हाल नहीं हुआ पेड़ हमें नहीं मिला यह इन्हानस्मेंट और प्रमोशन कोट पार नाइबती दुझलदार नहीं हुआ क्रेशन जब तक नहीं हुई अब हमने तीन रोजा हमारी जो यूटियक आई है हमारे प्रेजिडेंट साब ने ये डिकलेर किया है तीन दिन का पैंडराउंड स्ट्राइक अगर इस दुरान इस टाइम में हमारी जो मतालबात जैसे गोर्मेंट ने पहले अशोर किया है कमिशन सेक्टिक के साथ मिनिट साथ मिटिंग डिकलेर हुए हैं कि अशोर कि आपके जरीया से मैं बता देना चाहता हूं कि तीन रोजा स्ट्राइक इससे लावा जो हमारी यूटे काई हमारी जो जेके यूटे के हमारे प्रेजिडेंट मला साथ हमारी जो भी स्टेट बाड़ी जो भी डिसीजन लेगी कांटीनू करने के लिए और या इसको अल्टिमेटम देकर नेक्स्ट टाइम पिरेट देने के लिए जो भी उनका हुकम होगा हम उसको फालो करें तो आलजेर की पटवार अस्सेशन की ग्रेट पे के साथ साथ अन्य मांगों को लेकर आज ये प्रदर्शन था उनका ये कहना है कि हमारी मांगों को जल से जल पूरा किया जा आने था इसी तरह से प्रदर्शन ये करते रहेंगे अगले अगले लेकफर में हाज़र होगी तब तक आप देखते हैं विजल सब शेक बढ़ू के साथ मैं पूजट हाक और ये अंग बाइट जब